इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Mycolon SR Capsule पेट दर्द और ऐंठन, पेट में मरोड़, गैस, ब्लोटिंग और बोएल हैबिट्स में बदलाव जैसे इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम के लक्षणों का इलाज और राहत देने के लिए उपयोग की जाने वाली प्रिस्क्रिप्शन दवा है। यह दवा आंत की मांसपेशियों को आराम देती है और ऐंठन से राहत दिलाती है। Mycolon SR Capsule को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार लिया जाना चाहिए। भोजन के बाद के लक्षणों में राहत या कम करने के लिए इसे भोजन से 20 मिनट पहले पानी पीने के साथ पूरा निगला जाता है। डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बता दें, क्योंकि इनमें से कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इस दवा का प्रभाव उन पर पड़ सकता है। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। जीवनशैली में बदलाव करने जैसे कि फाइबर युक्त आहार लेने, तरल पदार्थ का सेवन बढ़ाना और नियमित एक्सरसाइज से बेहतर रिजल्ट मिल सकता है। इस दवा के बहुत कम या नामात्र साइड इफेक्ट होते हैं, लेकिन इससे कभी-कभी त्वचा पर रैश हो सकता है। सावधान रहें क्योंकि दवा को रोकना महत्वपूर्ण है और अगर आपको सांस लेने में कठिनाई हो या चेहरे, गर्दन, जीभ या गले में सूजन हो तो डॉक्टर को बताएं। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको लिवर और किडनी संबंधी समस्याएं हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।